हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे टेंथ शेड्यूल की, यानी दसवीं अनुसूची की। भारत के संविधान में बारह अनुसूचियाँ हैं और जिसमें से जो दसवीं अनुसूची है उसे उन्नीस में संविधान के बावनवें संविधान संशोधन द्वारा, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट द्वारा संविधान में जोड़ा गया। इसके पीछे एक बात ये थी कि जब आज़ाद हमारा देश हुआ तब बहुत से क्रांतिकारी ही राजनेता हुए और उनका चरित्र काफ़ी बढ़िया था। उन्होंने जिस क्षेत्र से चुनाव लड़ा, जिस दल से चुनाव लड़ा, उससे सरकारें बनाई। लेकिन धीरे धीरे ऐसा महसूस होने लगा कि जिस दल से चुनाव लड़ रहे हैं उस दल के साथ पाँच साल सरकार नहीं चला रहे हैं। आज विधायक किसी और का समर्थन कर रहे हैं, कल किसी और का समर्थन करने लग गए, किसी की सरकार बनने लगी और किसी की सरकारें गिरने लगी। इसी तरह से देखते हुए भारत के संविधान में बावनवा अनु संविधान संशोधन किया गया और दसवीं अनुसूची को जोड़ दिया गया और कानून बना दिया गया दल बदल कानून, यानी दल बदल अधिनियम, या फिर इसे एंटी डिफेक्शन लॉ बोलते हैं, एंटी डिफेक्शन लॉ। इसके तहत ये प्रावधान किया गया है कि अगर कोई विधायक या सांसद जिस दल से चुनाव लड़ता है और जीत जाने के बाद वो उस दल दूस किसी दल को बदल लेता है तो वो विधायक नहीं रह सकता है। यानी जैसे आज अगर बात बात करें तो कोई एक पार्टी पार्टी ए सत्ता में है और पार्टी बी है। अगर पार्टी ए के सांसद या विधायक पार्टी बी में चले जाते हैं और इसके प्राइम, इसके को नेता को पीएम या फिर सीएम बनाना चाहते हैं, ऐसा पहले बना देते थे, लेकिन आज ये संभव नहीं है क्योंकि अगर ये पार्टी बदल लेंगे तो इनकी विधायकी रद्द हो जाएगी और री इलेक्शन करवाया जाएगा। इसीलिए इससे दल बदल विरोधी गतिविधियों पर कुछ लगाम लगी थी। इसमें एक और क्लोज भी जोड़ा गया है कि दल बदल विरोधी कानून के तहत कोई विधायक या सांसद विधायक रहेगा या नहीं रहेगा, ये उस सदन के स्पीकर, यानी जैसे अगर लोकसभा की बात करें, कोई लोकसभा का सांसद है, अगर वो दल बदल लेता है तो उसकी संसद सदस्यता जाएगी या नहीं जाएगी, ये फैसला लेने का अधिकार लोकसभा स्पीकर के पास है। विधानसभा के केस में जो विधानसभा के स्पीकर हैं उनके पास ये अधिकार है। इसमें एक छोटा सा क्लोज और है कि अगर किसी दल या पार्टी या राजनीतिक दल के कुल सदस्य जितने भी हैं, विधायक हैं या सांसद हैं, उनके अगर दो तिहाई से ज़्यादा विधायक दल बदल लेते हैं तो उनकी विधायकी नहीं जाएगी, एंटी डिफेक्शन लॉ उन पर लागू नहीं होगा। जैसा अभी गोवा में हुआ था, जब पीछे कांग्रेस के 10 से ज़्यादा विधायकों ने बीजेपी को ज्वाइन कर लिया था, तब उन पर एंटी डिफेक्शन लॉ लागू नहीं हुआ था क्योंकि वो दो तिहाई से ज़्यादा थी। Thank you.